सबसे जादा कोई सहती चीज हो गई है तो है इनसान की चिंदगी क्योंकि हम जितनी कबर मना है आए दिन मौध घटनाय ठतय और इसे लेकर जितने भी यह प्रक्रण होते हैं उससे पता चलता है क्योंकि हम आज जिस प्रक्रम को बताने जा रहे हैं उस प्रक्रम के पीछे एक वाक्य छुपा है उस वाक्य के पीछे हमने एक बात भी कही निची ये कि सारी खुदाई एक 다रप और जोरु कभाई एक तरप ये खबर जैसे जैसे आपको आगे ब्रन करेगी वो आपको समझ में आ जाना कि हमने क्यों ऐसा कहा ये मामला राजन गाहों के तुम्री बोल्ड पुलिस चौकी का है तुम्री बोल्ड पुलिस चौकी से ठीक 4 किलमेटर दूर ग्राम धाबा है जहां एक सगाई हो रही थी उसी सगाई में एक डोमेंदर साहू और तीन लोग आपस में विवाद हुआ विवाद उस जगे हुआ जहां पे लोग गुद का पान या कुछ ठाने जाते हैं इसी दौरान विवाद हुआ और तीन जो लोग थी जो आरूपी बाद में हुए उन्हों ने उस सक्स को अपने प्लान के रसार हटाने का पुरा प्लान मनाया लेकिन सगाई भी थी सगाई में वो गए इसके पहले उनसे जो विवाद हुआ दोमेंद्र का उन्हों ने मैं म्हारास्य चले गया कि महारास्य मेंद्र क॥ेसी पूरे में और पूरे में प्यसी ऐसी थी कि वो भी हत्या और छेड़ खाने जैसे कोई मामले को लेगें थी हमने एक बात उससे पुछी तब उन्हें बताए कि थर जंडर केटेगरी के साथ उसका विवाद वता उससे लेकर उसकी पेसी थी लेकिन यह भी हत्या बलत्तार तो या फिर मारपिड की कहाणे जो भी होई होगी लेकिन इससे जोड़ा जा सकता है ऐसे पुलिस के नोट सीट में आया है अब ये बात आगे बढ़ती है लेकिन अब पुलिस को तब किसी की जानकारीय तब TzugeS करनी होती है कोईâte में इस मामले उतbay और में क 50 ह्क चैने तो पुल्स को कैसे ठाव जलता लेकिन यह सक्स किसीगर दो कि昨स्त उतला निटल के संद्ट्रम कोड़ों जैक्ड हो योणिन यहां प्रतक अपरक्द की हुई और देना चीज़ा पूरे दो मेहने के बाद जब पैर दिखा और उसे कपड़े मिले तब जीजा ने उसकी सिनार्थ की किये मेरा शाला है तब जाके पुरा धीरे धीरे मुआ के पुला और उसके ठीक पहले जो तीन आरोपी है तीन आरोपियों ने मृतलक का मोबाइल वेल लेकर इसे बेज दिया था तो दो लोग इस हत्याकान को छुपाने के लिए साक्ष जैसे हुए उसे भी कुलिस ने अंदर कर दिया मतलब 5 लोगों के गिर्पतारी फूइ लेकिन ओवराल ये मांना जा सकता है कि किसी घुड़के के विवाद को लेकर या किसी की हत्या preschool ये कहा सकतता जायज है किस मानसिक्ता को दरसाता है अब इसलिए कह रहे हम कि आज सब से जादा कोई सस्ती चीज़ हो गई तो इंसान की जिन्दकी बारहाल हम आपको बता दे इसे लेकर आज प्रेस वारता की गई प्रेस वारता पे राजन गाव के पुलिस अधिश्य स्थाफ में सारा ची ग्रामको का अंध्यारी पाथ की पहाड़ी के नीचे जंगल में गाड़ा मिला था इसको गाओं के लोगों ने देखा और उसके बाद तुरंट पुलिस को सूचना दी रटना के तुरंट बाद पुलिस इस जाच में लगी और उसकी जो फोटो वीडियोग्राफिक तरा के नजदी की गाओं शेत्रों में संपर्क किया और सर्ब जगा फोटो वाइरल किया उसके बाद उसकी शिनाग दोमेश्वर साहू के नाम से हुई यह डाबा का निवाची था इसकी शिनागती के बाद तुरंट इसकी जाच में पुलिस जुट गई और सभी तरह की एविडि कि इस मामले में भी हुमेनिट का अच्छा प्रयोग और सहयोग हुआ और इसके बाद इसमें पाँच लोगों को पकड़ने में पुलिस को सफलता मिली जिसमें धर्मू ठाकूर जुगल ठाकूर और रितेश श्रिवासी मुख्या रोपी थे घटना के जिनोंने मिलके इसमेर कुमार ये दो लोगों को भी पुलिस ने पकड़ा है इसमें भी सफलता मिली है ये दोनों लोग साक्स शुपाने में इनकी मदद किये थे इन सभी को आज विक्रिवत नियाई करिमाज पर दे जा जा जा